हिन्दी साहित्य की कालजयी कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। Aaj Suniye हिन्दी साहित्य की लब्ध प्रतिष्ठित लेखिका मंजुल भगत जी की कहानियों की श्रृंखला में उनकी लिखी हुई कहानी अजूबा। तो शुरू करें कहानी। सारी बात बेहद उलझती चली जा रही है। जीवन को चाहे किसी भी कोने से पकड़कर खींचूं, उसमें आड़ी तिरछी कान निकल आती है, जो इस सिरे से उस सिरे तक रपटती फिसलती तो रहती है, पर सिधाई पर नहीं आती। ऐसा है कुछ कि सयाने मुझसे कहते हैं कि तुम अपने पति से संबंध विच्छेद कर लो, सदा के लिए अलग हो जाओ, बिल्कुल अलग। कचहरी में चलकर दस्तखत कर दो और बस खटाक तलाक। जैसे संबंध कच्चा धागा हो और जिंदगी धड़धड़ाती सिलाई मशीन जो क्षण में धागे को टूक करके झुला दे। हमारा विवाह कचहरी में नहीं हुआ था। कागज़ पर दस्तखत करके हम पति पत्नी नहीं बने थे। अग्नि को साक्षी मानकर दोनों परिवारों के गवाहों के बीच बैठकर हमने कुछ वचन लिए थे। मेरी इस दलील को सुनकर सयाने तुनक उठते हैं। तो वो इस तरह कहते हैं जैसे कोई तोप चला रहे हों। तो यही कि तलाक के लिए फिर से वेदी पर आग जलानी होगी, वर पक्ष और कन्या पक्ष को इकट्ठा करना होगा, पंडित को बुलाना होगा, निशीथ को मेरा हाथ पुनः पिताजी को सौंपते हुए शपथ तोड़नी होगी, हमें पंडित के पीछे पीछे दोहराना होगा एक एक वचन जो हम तोड़ना चाहते हैं, तभी होगा विधिपूर्वक तलाक। सयाने मेरी ओर ऐसे देखते हैं जैसे मैं बौरा गई हूँ। ये तलाक है कि तमाशा? शास्त्रों में ऐसी कोई विधि नहीं लिखी है, कचहरी ही चलना होगा, वे कहते हैं। कचहरी से लौटकर हम किसके घर जाएंगे? मैं सहम कर पूछती हूँ। अपने। माने? अरे भाई तुम दोनों के घर सामान वगैरह बटोरने, अपना अपना सामान। अपना अपना सामान? मैं निशीथ की अलमारी में लटके कोट पैंट के नीचे पैंटी, ब्रेजरी और जनाना रुमालों की गुड़ी मुड़ी ढेरियों को याद कर बौखला जाती हूँ। निशीथ के बढ़िया सूट तो मैं अपनी अलमारी में साड़ियों के अगल बगल बहुत करीने से लटका कर रखती हूँ। उन्हें निशीथ के रोज़मर्रा के कपड़ों के साथ लसड़ पसड़ करते सोच बड़ी उलझन होने लगी। मुझे पूरा विश्वास है कि तलाक के बाद वो नीली धारी की पैंट के साथ ज़रूर टमाटरी कमीज पहन लेगा। ऐसी भयानक रंग मेल की रुचि शायद ही किसी अन्य व्यक्ति की हो। निशीथ की टमाटरी कमीज मैं ही खरीद कर लाई थी, मोतिया रंग की पैंट के साथ पहनने के लिए। गर्म कपड़े भी फिनाइल की गोलियों में दबे पड़े हैं, उन्हें भी छांट कर अलग अलग करना होगा। निशीथ के बोनस और मेरे तीज त्योहारों के जमा किए पैसों से खरीदे टीवी, फ्रिज, कैसेट का भी बंटवारा होगा। बिजली पानी के बिल, बीमा कंपनी के कागज़, बैंक की पासबुक, चेकबुक, सभी ज़रूरी कागजात मेरे पास ही संभले रहते हैं। किन्हें सौंपना होगा उन्हें? निशीथ इन पुर्जों को कभी संभाल कर नहीं रख सकता और उसकी माँ भी तो जा चुकी है। ये दया भाव नहीं है। मुझे हर चीज़ में सलीका पसंद है और इस तलाक में मुझे फूहड़ गड़बड़ घोटाले के सिवा कुछ और नज़र नहीं आ रहा है। आदमी किसी लायक हो तो उसे छोड़ा भी जाए, जो काट कर फेंक दिए जाने पर खील खील होकर बिखर जाए उसको क्या त्यागना।
किसी को धूल अटे जालों में अटका कर केवल अपने आप को समेट कर चल देना क्या सबसे हो पाता है? अपना आप भी कितना अपना रह गया है। सयानों ने तो कह दिया कि चलो कचहरी करो सही और निकाल फेंको उस नामर्द नपुंसक पति को अपने मन से। उनसे पूछो जो समय वो जी चुके हैं क्या वो उसे अपने आप से अलग कर सकते हैं? जब दो आने की छाबड़ी भर जलेबी मिलती थी उस वक्त को तो भुला नहीं पाते वे लोग। वे लोग कहते हैं जीवन इतना बड़ा होता है कि उसमें अलमारी में घुसेड़े कपड़ों आदि का कोई महत्व नहीं। पर जीवन यदि इतना ही बड़ा है तो उसमें हम इतनी छोटी छोटी बातें ही क्यों करते रह जाते हैं? एक चलचित्र देखा था। एक आदमी की दोनों टांगें ऑपरेशन करके काट दी गई थीं। धीरे धीरे उसके होश लौटते हैं और उसके साथ ही ये भयंकर एहसास कि उसके धड़ के आगे उसका शरीर नहीं है। धड़ मांस के दो लोथड़ों पर आकर रुक जाता है। वो धड़ से आगे निकाल कर हरकत करना चाहता है। कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है उसकी टांगें? उस खौफनाक कमी का एहसास स्याही की तरह उसके चेहरे पर फैलता जाता है। आने वाली रुलाई और चीखों के पहले की पीड़ा चेहरे की मांसपेशियों को खींचती चली गई। पर्दे पर वो क्षण दर्शकों के लिए असह्य हो उठा था। वही दर्शक जो सिनेमा हॉल के बाहर दर्जनों लंगड़ों लूलों को सरकते लुढ़कते निर्लिप्त भाव से देखकर आगे बढ़ जाते हैं, जैसे उनका वैसा होना हृदय का एक अंग हो। निशीथ को अपनी बगल में न पाकर पर्दे वाले पैर कटे मरीज वाली यातना ही गुजरेगी मेरे मन पर से, इसका मुझे यकीन है। कुछ देर लोग मुझे भी हमदर्दी की निगाह से देख लेंगे, फिर बेसरोकार हो जाएंगे। मैं सड़क पर रेंगते विकलांगों के हुजूम में खो जाऊंगी। अभी मैं एक अजूबा हूँ, एक ऐसी लड़की जो चार वर्ष अपने पति के साथ एक ही पलंग पर सोने के बाद भी कुंवारी है। संबंधियों की काइयाँ नज़रें मेरे जिस्म को टटोलती हैं कि कहीं कोई खोट इसी में तो नहीं। उनकी निगाहें मेरी कमर की लोचदार गहराई को दूर तक नापे ले रही हैं, पूछ रही हैं, क्यों नहीं जगा सकी ये पति के तन में कामना? तू ही पहल कर लेती बेटी, आजकल तो मेरी मम्मी मुझे समझा रही हैं, शायद मुझे अपने पति पर बलात्कार कर लेना चाहिए था। कुछ दिनों बाद तलाक हो जाने पर ये बातें पुरानी पड़ जाएंगी। लोग मुझे यूं ही कबूल लेंगे जैसे शहर में एक और अजायब घर या पागलखाना खुल गया हो। निशीथ को छोड़ देने के ख्याल से ही याददाश्त मक्खी की तरह भिनभिनाना शुरू कर देती है और उसकी टांगों में लिपटी इतनी यादें चली आती हैं कि मैं औरों को भी उसके लिसलिसे रस में लपेट लेना चाहती हूँ। वे धीरज धारे मुझ पागल का आत्मालाप सुन रहे होते हैं और मेरा मन अजायब घर सा उनके सम्मुख खुलता जाता है।
परत दर परत इतना हो जाता है निशीथ को छोड़ देने के ही ख्याल से। छोड़ ही दूँ या सच कहूँ तो सयाने मुझसे उसे छुड़वा ही दें तो ये पागलपन और भी बढ़ जाएगा। कितना चाहा था मैंने शोलों को समेटे रखना, चिंगारियों को फैलने न देना। मैं तो जंगल में आग को सहेजे बैठी थी कि पूरा जंगल कहीं भड़क कर तहस नहस ना हो जाए, पर अब तो मैं अजूबा हूँ। अस्पताल के अंदर बंद एक मरीज, सैकड़ों टीसते कराहते जख्मी मरीजों में से एक। अस्पताल के बाहर नॉर्मल लोग हैं, सिनेमा और बाजार की ओर लपकते हुए, बेफिक्री से चाट के पत्ते चरपराते हुए, अस्पतालों से बेखबर। अस्पताल के बंद शीशों के भीतर से झांकते हुए मुझे तो आकाश में स्वच्छंद उड़ती तो स्याह धब्बों वाली पतंग भी झूमते नाक के मस्तक सी प्रतीत होती है। निशीथ की माँ कहा करती थी, मेरा बेटा मैं जहाँ कहूँ वहीं बैठता है, जब कहूँ तब खड़ा हो जाता है, मजाल है जो मेरा आदेश ना माने। उसकी माँ का वो दबदबा हमारे गठबंधन में गुथा सुहाग सेज तक चला आया था। माँ जी संसार से जा चुकी हैं। इकलौती संतान से उनका वो दम घोंट लाड़ प्यार देख शहद में लिसड़ी मक्खी याद आ जाती है। जकड़ लेने वाला एकाधिकार जितना स्वामित्व मेरे आ चुकने के पश्चात भी जरा कम न हुआ था। उनके आसपास माँ जी ने कहीं रिक्त स्थान छोड़ा ही नहीं था। मैं कहाँ जगह बनाती अपने लिए। अपनी माँ को मैं हरदम उसी तरह याद आती रह जाती हूँ। लाल जरीदार साड़ी में लग दग छरहरी तीखी सजीली दुल्हन। अशोका होटल के स्वागत कक्ष के फूल मंडित सुसज्जित द्वार पर पति के पार्श्व में खड़ी मुस्कुराहटें बिखेरती। वो छवि मेरी माँ के मन पर से हटती ही नहीं। जब मेरा और निशीथ का विमान हमें ले उड़ा था, तब भी मैं अति भारतीयता से ओतप्रोत दुल्हन रूप में दमक रही थी। लाल कत्थई पटोला और जलाए हुए कत्थई सिंदूर की बड़ी सी टिकली माथे पर, बालों को दो पाटों में बांटती सिंदूर भरी लहलाती मांग, माँ की आंसू भीगी आंखों में दंभ चमक उठा था। बेटी का बिछोह भूल वो उसके सौभाग्य पर इतरा उठी थी और मैं सबको भूल सबसे दूर जाती आतुर थी उस एक के करीब आ जाने को। चार वर्ष बाद जब मैं भारत लौटी तो मैं कहीं अपने से भी दूर, बहुत दूर चली गई थी। फेडेड नीली जीन्स और फीकी सी किसी भी रंग की कमीज, बस यही मेरी वर्दी थी। शरीर को इन दो वस्त्रों में उड़ेला और लो हो गई तैयारी दिन का सामना करने की। तरला मुझे अब भी यहाँ वहाँ गुदगुदा देती है। दीदी, ये पहनावा तेरा आइडेंटिटी कार्ड है क्या? इसके बिना तेरी पहचान बाकी नहीं रहेगी क्या? कभी तो उतार दिया कर ये लबादा। मुझे अब गुदगुदी होती ही नहीं, तरला के गुदगुदाने पर भी नहीं। कितना कितना हंस लिए हैं हम दोनों बहनें इकट्ठा बैठकर, जन्म भर का कोटा पूरा कर लिया है शायद। बचपन में माँ अपनी टांगों पर बेल बेल कर पुराने चिथड़ों से गुड़िया बनाया करती थी। लगता है मैं वही चिथड़ा गुड़िया हूँ जिसके उखड़े उधड़े हाथ पांव बेतुके से इधर से उधर डोलते रहते हैं।
माँ मेरे श्रृंगार विहीन सादा चेहरे को चोर नज़र से देखते मुंह फेर लेती हैं, जैसे उन्होंने मुझ इतनी बड़ी को नंगा देख लिया हो। क्या क्या देखा नेहा तुमने वहाँ कनाडा में? संबंधी आधे मन से पूछते हैं। अब कुछ तो पूछना है उन्हें। टोरंटो, मैं बुझी सी कहती हूँ। बस वहाँ तो तुम रह ही रहे थे। मैं मन में टोरंटो की तस्वीर उभारना चाहती हूँ, पर घूम फिर कर केवल अपना फ्लैट ही याद आकर रह जाता है, जैसे सारा टोरंटो बस वही हो, बल्कि समस्त कनाडा भी। पर हम नियाग्रा फॉल भी तो गए थे। शायद मैं संसार की अकेली यात्री थी जिसने नियाग्रा फॉल देखने में केवल दस मिनट गुजारे थे। धुआंधार ढहती आती पानी की दीवारें, शोर और पानी, पर निशीथ और मेरे बीच दम तोड़ता वही सन्नाटा। चलो अब चलें। अभी से देख तो लिया, अब और यहाँ क्या करने को है। निशीथ, यहाँ लोग बाकायदा हनीमून मनाने के लिए आते हैं और तुम? मैं निशीथ की लौटती पीठ को अपनी चीखों से भेद देना चाहती हूँ। मैं अपने जीवन की कम से कम एक रात उन मूसलाधार बरसते जलप्रपातों के बीच गुजारना चाहती हूँ। चाहती हूँ कि वे तमाम जलप्रपात अपनी भयंकर चोटों समेत मेरे बदन पर टूट पड़ें। निशीथ, निशीथ, तुमने सुना मेरे बदन से उठता जलप्रपातों का ये शोर? अचानक मुझे नियाग्रा फॉल का समस्त सौंदर्य गम का मारा सा लगने लगा। घर लौटते समय सारा रास्ता एक बोझ सा पीठ पर लदा रहा। गर्दन पर सिर नहीं मानो कोई कैक्टस उगा हो। जुबान उधड़ी हुई खाल की तरह तिलमिलाती रही। टोरंटो। हर सुबह निशीथ की अलसाई पुकार से होती है, मम्मी मम्मी चाय। दोहरे पलंग की दूसरी पाटी पर सोई मैं पति की इस कुनमुनाहट पर कान खड़े कर लेती हूँ। दस मिनट पश्चात मैं चाय का भभकता प्याला थामे खड़ी हूँ। निशीथ चाय। निशीथ आंख मलता मलता प्याला थाम लेता है और फिर चौंक उठता है। चाय उसकी माँ नहीं, मैं लाई हूँ। हजारों मील की दूरी से भी उसकी माँ यहाँ आकर हमारे बीच तकिया बनकर पसर जाती हैं। हाँ, हर रात निशीथ हम दोनों के बीच तकिया रखकर सोता है। सुहाग यात्रा की पुरानी रुकावटें, एक बिंदु विशेष पर आकर निशीथ का अचानक बुझ जाना, यह तकिया उन सब बातों से उसकी रक्षा करता है। भारतीय नारी भला एक तकिए को कैसे फलांग सकती है? अकेला दुलारा निशीथ, बुढ़ापे की प्यारी औलाद, मनौतियों से मिली मसर्रत। उसकी माँ का वश होता तो पच्चीस वर्ष की वय में भी उसे अपनी कोख में छिपाए घूमती। नाल तो खैर अब भी नहीं कटी थी। कभी कभी लगता है निशीथ व्यक्ति नहीं, केवल एक भ्रूण है जो अवधि समाप्त होने से पूर्व ही जन्म पा गया है और अब वापस कोख में समा जाने को आतुर है। एक दिन मैंने यूं ही माँ जी से पूछ लिया था, माँ जी इनका जन्म क्या पूरे नौ महीने लेकर हुआ था? माँ जी तो पहले इस अटपटे प्रश्न पर हक्का बक्का रह गई थी, फिर कुछ सोच कर हंस पड़ी थी। नहीं रे, वो तो सतमासी है, मशीन में रखा था अस्पताल वालों ने कुछ दिन। घर आने पर मैंने रुई में लपेट लपेट कर सेका पोसा था, तब जाकर हाथ पांव मारने लायक हुआ था। पर अब तो भगवान की दया से अच्छी खासी सेहत है। चल हट, नज़र मत लगा। माँ जी दौड़ी थी अपने लाडले पर मिर्चें वारने।
वो हमारे विवाह का पांचवा दिन था। निशीत ने चाहा था मुझे लेकर कश्मीर जाना, पर मांझी ने टोक दिया था, क्या करेगा वहाँ जाकर, कश्मीर तो तेरा देखा भाला है, कुछ रोज में तुम दोनों कनाडा चले जाओगे। मेरा भी तो जी चाहता है कि तुझे जोड़ी से लेकर मेल मुलाकातियों के यहाँ जाऊँ, कितने के तो बुलावे आए हैं, फिर कुछ दिन तो तुझे अपने हाथों खिला पिला भी तो लूँ। उन्होंने माँ जी की चाहतों का गला नहीं घोटा था। माँ जी हम दोनों को जोड़ी से सजा बजा के नुमाइश करती फिरी थी। एक दिखावा सा बनकर रह गई थी हमारी जोड़ी। निशीत नेहा का सुंदर स्वस्थ युगल, माँ जी की मान धरी मिल्कियत। माँ जी हम दोनों के बीच सगर्व चलती। पिताजी धीरे धीरे पीछे सरकते आते। कभी कभी मैं माँ जी के बगल में से छिटक कर ससुर साहब के लिए ठिठक जाती। उनके बूढ़े कदम मुझ तक पहुँच कर ठहर जाते। आंखों में ममतालू करुणा छलक आती। मैं चुपचाप उनके साथ चलने लगती। एक थकी सी सांस गहरा कर उनके कंठ से फूट पड़ती, जैसे कहा हो, धीरज धरे रहना बेटी। उनकी करुणा मेरा संबल बन गई थी। मैंने वे रातें सह ली थीं, बेमायनी रातें, जिन रातों का शीर्षक था कुछ नहीं, खाली शून्य रातें। कोई फूल ऐसा भी होता है जो खिलता नहीं, बस महकता है। उसका रूप रंग भी उसकी सुगंध में सराबोर हो अपना अस्तित्व खो देता है। इन स्याह रातों को मेरे शरीर से एक मदमाती गंध फूट कर मुझी को अवश कर देती। ये क्या अचानक ही था कि जब भी निशीत ने मुझे बाहों में भरकर मेरे नारीत्व को अर्थ देना चाहा है, माँ जी ने उन्हें आवाज़ दे दी है। सर से पांव तक वो ममता की मूर्ति हाथ में दूध का गिलास थामे दरवाजे पर दस्तक देती हुई, कभी नए कुर्ते पजामे को धो मसल कर उनका पैना कोरापन निकाल कर गर्म प्रेस से नर्म तहों में बनाकर ले आती और कहती, ले बेटा ये पहन ले, कल वाला ना पहनना। मैं दरवाजे की फांक में से कुर्ता पजामा थाम लेती। चादर में लिपटा पलंग पर चौंका बैठा नग्न निशीत फिर माँ जी का लाया कुर्ता पजामा पहन करवट बदल कर सो रहता। रात और मैं अधूरे छूट जाते, अपने कच्चे कोरेपन में गमकते हुए। मेरे ससुर साहब ने हमारी पहली रात अशोक होटल के सुहाग कक्ष में बुक कराई थी, पर फिर माँ जी की चाहतों का क्या होता। बोली, नहीं नहीं बेटा बहू को लेकर पहले अपनी दहलीज पर पांव धरना, तू क्या सड़क पर बैठा है, भला बेगानी जगहों पर कोई रात बिताता है। होटल में कमरे की बुकिंग रद्द करवा दी गई। सेहरे के बोझ से थका मांदा निशीत का सिर आधी रात तक माँ जी दबाती रही थी। हमें अकेला छोड़ने के एक घंटे पश्चात अचानक उन्हें मेवे की तश्तरियाँ याद हो आईं, जिन्हें हमारे कक्ष तक पहुंचाना उनका परम कर्तव्य था। निशीत मेवे चाप कर सो रहा था। अपनी दहलीज के भीतर की वो बेगानी रात मैंने आंखों में काट दी थी। इन चार वर्षों में मैंने अपना मन पति के तन को छोड़कर और सब जगह रमा लिया है। मैं स्वयं भी तो विदेह हो गई हूँ।
क्या हुआ जो हाथ मलते मलते रंगे हिना जाता रहा? पाक शास्त्र में मैं निपुण हो गई हूँ। घर की साज सज्जा मेरा गौरव है। बाजार जाकर घर के लिए खरीद फरोख्त करना मेरा शौक। बजट बनाना और उसके भीतर पाँव सिकोड़े रहना मेरी कला। मेहमान नवाजी मेरी खास खूबी। निशीथ की रुचियाँ मेरा ज्ञान। कभी हरदम मुस्कुराती बातें सुनने और कहने का शौक था, अब चुप्पी मेरी आदत बन चुकी है। टोरंटो में टीवी का अनवरत रंगीन मनोरंजन हमारी शामों की वक्त कटी था। यहाँ किताबें मेरी साथिन हैं, बस कभी कभी वही पृष्ठ पांच बार पढ़ना पड़ जाता है, तब जाकर शब्दों के आकार अर्थ पकड़ पाते हैं। मेरे विचार से मैं एक आदर्श पत्नी और गृहिणी बन चुकी हूँ। मुसीबत सारी माँ न बन पाने की है। उस पक्ष को लेकर मैं तरह तरह के आविष्कारों और विशेषज्ञों के लेख पढ़ने लगी हूँ। कृत्रिम रीति से पति के वीर्य का पत्नी द्वारा गर्भाधान आदि आदि। इसी संदर्भ में मेरी माँ मुझे भारत लौटने पर लेडी डॉक्टर के पास ले गई थी और सब राज खुल गए थे। डॉक्टरनी ने हैरान से होकर कहा था, ये लड़की तो कुंवारी है, आप इससे बच्चा चाहती हैं? माँ पर वज्रपात हुआ था। जी चाहा था मैं उनका निरीह सा चेहरा हाथों में थाम कर चूम लूँ। उसे वहाँ डॉक्टर को दिखलाया था नेहा? उन्होंने बेहोशी से उभरते हुए पूछा था। बहुत कहा पर नहीं गए माँ। तूने हमें क्यों नहीं लिखा? तुम लोग क्या कर लेते? तुझे लौटा ही लाते और कुछ नहीं तो। और वो जो पिछले कितने ही वर्षों से माँ तुम सोते जागते बस एक ही रट लगाए थी कि प्रभु बस मेरी नेहा का विवाह हो जाए तो मुक्ति पाऊं। तरला तो अभी छोटी है। तुम्ही ने तो सिखलाया था कि विवाह किसी भी लड़की की अंतिम नियति और संपूर्ण भाग्य है, उसके आगे चाहने करने को कुछ नहीं। मैंने भी अपनी शादी को एक बंद गली मान लिया, जहां आकर समस्त दिशाएं थम जाती हैं, तो क्या बुरा किया? नहीं नहीं नेहा, तू तो पढ़ी लिखी नए जमाने की लड़की है, तुझे इस तरह से नहीं सोचना चाहिए था। मैं बदहवास माँ को गोद में सहेज कर घर ले आई थी। स्वस्थ होने पर वो अपनी समधिन से जा उलझी थी। अपने बेटे को डॉक्टर को दिखलाओ। क्यों? सहज भाव से निशीथ की माँ ने पूछा। आपको मालूम होना चाहिए नेहा अभी तक कुंवारी है, मेरी माँ ने सख्ती से कहा। देखिए, अपने बेटे की अब तक की तमाम ज़रूरतें हम बाकायदा पूरी करते आए हैं। सिर्फ एक ही ज़रूरत ऐसी थी जिसके लिए आपकी बेटी को लाए थे, वो भी उससे पूरी ना हो सकी, तो इसमें डॉक्टर क्या करेगा? ठीक है, बाकी की मुलाकात फिर कचहरी में होगी और नेहा हमारे पास रहेगी। माँ ने कठोर होकर निर्णय लिया था। मैं अपनी ज़िंदगी को पत्तों के सहारे सजाऊंगी। रहने दो इन पत्तों को मेरे जीवन में, क्यों बटोरते हो? क्यों कांटों में मेरी मुस्कुराहटें देखना चाहते हो? अभी आप सुन रहे थे मंजुल भगत जी की लिखी हुई कहानी अजूबा। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।